भाई ले लो ले लो, दो सौ रुपये किलो ले लो। हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। ये मिठाई जो आपको बाहर मिलेगी 200 से ढाई सौ रुपये तक की, वो आप घर पे बना सकती हो, वो भी अंडर हंड्रेड रुपीज़। और वो भी किस तरीके से, आओ चलो आपको बताऊंगी, जो कि होगी इतनी मुलायम और इतनी फ्रेश। इवन आप इसे फ्रिज में रखोगे ना तो भी ये बिल्कुल कड़क सी नहीं हो जाएगी, जैसे मार्केट की मैदे वाली हो जाती है। और यहाँ तक कि इसका जो शेप है वो बनाना भी बहुत आसान है। और देखो कितनी परफेक्टली ये सेट हुई है। तो चलो स्टार्ट करते हैं रेसिपी, जिसके लिए हमने एक छोटे ग्राइंडर में दो बड़े चम्मच चीनी के और साथ में यहाँ पे मैंने ले लिया है बादाम और साथ में यहाँ पर एक इलायची ले लेंगे। और देखो ऑप्शनल है कि आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। मैंने एक चम्मच के करीब कोकोनट पाउडर डाल दिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से हमने पीस लेना है। तो देखिए यहाँ पर इसको अच्छे से पीस लेंगे और पीसने के बाद दो चम्मच मैंने यहाँ मिल्क पाउडर ले लिया है। मिल्क पाउडर में हम ये हमारा जो हमने पीसा था ना ड्राई फ्रूट, शक्कर और साथ साथ में इलायची, वो डाल देंगे। वो डालने के बाद हमने लेना है दूध एक गिलास के करीब। एक गिलास दूध में हल्का सा बॉयल आने के बाद हमारा जो मिक्सचर है ना, मिल्क पाउडर, शक्कर और साथ साथ में ड्राई फ्रूट वाला, वो इसमें ऐड कर देना है। अब इसे करना है हल्के हाथों से मिक्स। बस इसे पाँच से दस मिनट तक ना लगातार हमें चलाते रहना है। तो आप यहाँ पे देखोगे पाँच मिनट के बाद ना इस तरीके से ना हल्का हल्का सा गाढ़ा होने लगेगा। अब बात आती है कलर की, तो हम इसमें कोई फूड कलर नहीं डालेंगे, चुटकी भर मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी। अब देखना जैसे जैसे दूध उबलेगा और हल्दी अपना रंग छोड़ेगी तो मज़ा ही आ जाएगा। और अगर आप चाहो तो इसमें और फ्लेवर के लिए केसर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन केसर सबके पास अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए हमने यहाँ पे हल्दी डाल दी है। अब अच्छे तरीके से इसको बॉयल आने देंगे। सात से आठ बॉयल आने के बाद हल्दी ने भी इतना प्यारा कलर छोड़ दिया है और साथ साथ में इलायची की भी बहुत ही लाजवाब खुशबू आ रही है। अब साइड साइड में से इसे खुरेदते रहेंगे और लगभग पाँच मिनट के बाद थोड़ा और गाढ़ा ये कुछ इस तरीके से होने लगेगा। अब सारे दूध को हमने अच्छे तरीके से सुखा लेना है, तो हमारे पास इस तरीके का बैटर बचेगा। इसमें एक चम्मच के करीब मैं डाल दूंगी घी। घी डालने के बाद इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स और मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके से हमारे पास मिठाई का जो बैटर है अच्छा सा बन के रेडी हो जाएगा। गैस को कर देना है अब हमने बंद, क्योंकि ये अपने आप से ही खुरदने लग गया है। अब इसके बाद मैं एक प्लेट ले लूँगी, उसके अंदर थोड़े से घी के साथ ना अच्छे तरीके से ना मसाज कर दूंगी ताकि ये चिपके ना। अब इसके ऊपर हमारा गूंदा डाल देंगे और अच्छे से इसे शेप दे देंगे, ऐसे रोल कर देंगे हल्का हल्का। बर्फ़ी भी बना सकते हो आप इसकी, या मेरी तरह ऐसे रोल बना लो। और इसको रोल को ना अच्छे से मैं सजा दूंगी। ऊपर से आप वैसे कोई ड्राई फ्रूट डाल सकते हो, टूटी फ्रूटी डाल सकते हो। मैंने तो सिंपल नारियल का बुरादा लिया और बस ऊपर लगा दिया, स्प्रिंकल कर दिया और हल्के हाथ से प्रेस कर दिया। इसे फ्रिज में सेट कर लेंगे पाँच मिनट। आप चाहो तो बाहर भी, मौसम आजकल ठंडा है, बाहर भी सेट कर सकते हो।
और उसके बाद इसके मस्त पीसेस काटेंगे। खाने में बहुत टेस्टी, बनाने में बहुत ही ईजी और साथ साथ में हेल्दी तो है ही सही। तो बच्चों को ना इस राखी या इस जन्माष्टमी ना इस तरीके की सॉफ्ट मुलायम मिठाई घर पे बना के खिलाओ, बच्चों भी खुश हो जाएंगे, घर वाले खुश हो जाएंगे, पैसों की बचत होगी ना, तो वो और भी बहुत मज़ेदार काम हो जाएगा। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए लाइक एंड शेयर।